नमस्कार, आप देख रहे हैं VK NEWS, मैं हूं सुनील राउत। देश भर में जनता कर्फ्यू लगा हुआ है, लोग घरों के अंदर बंद हैं, सड़कों पर सन्नाटा पसरा है और यह जंग उस कोरोना को हराने के लिए है जिसने दुनिया की नाक में दम कर रखा है। लेकिन आप ये भी जानना चाह रहे होंगे कि जिस कोरोना को हराने के लिए पूरा देश और देश की राजधानी दिल्ली सड़कों से नदारद है, ऐसे में Shaheen Bagh में क्या हो रहा है? क्योंकि इन लोगों ने पीएम की अपील को दरकिनार करते हुए जनता कर्फ्यू के दिन भी अपना धरना जारी रखने का ऐलान किया हुआ है। तो आपको बता दें कि Shaheen Bagh में आज भी धरना प्रदर्शन जारी है, लेकिन सुकून की बात यह है कि इसमें सिर्फ पांच महिलाएं ही धरने पर बैठी है, क्योंकि इतने ही लोगों को धरने पर बैठने की आज इजाजत मिली है। यहां जरूरी सुरक्षा के उपाय भी किए गए हैं। महिलाओं को हमजत सूट पहनने को कहा गया है। हमजत सूट से बॉडी पूरी तरह से ढकी हुई होती है। इससे पहले DelhiPolice ने शनिवार को इंडिया इस्लामिक सेंटर में Shaheen Bagh के प्रदर्शनकारियों के साथ एक बैठक की थी, जिसमें DelhiPolice ने कोरोना वायरस के बढ़ते असर के मद्देनजर इन लोगों से प्रदर्शन खत्म करने की अपील की थी। DelhiPolice ने प्रदर्शनकारियों से कहा था कि पूरे देश में कोरोना वायरस फैल रहा है, इसलिए वे प्रदर्शन बंद कर दें, कम से कम जनता कर्फ्यू वाले दिन प्रदर्शन ना करें। लेकिन प्रदर्शनकारी नहीं माने, जिसके बाद DelhiPolice कुछ शर्तों के साथ इनको यहां बैठने की इजाजत दे दी। कमाल की बात यह रही कि अब Shaheen Bagh के धरने पर बैठे लोगों में भी दो गुट बन गए हैं। एक गुट इस प्रदर्शन को कोरोना के मद्देनजर तुरंत बंद कराना चाहता है, तो दूसरा गुट इसे जारी रखना चाहता है। DelhiPolice के साथ मीटिंग के दौरान इनके बीच मतभेद साफ देखने को मिले। इंडिया इस्लामिक सेंटर के सदस्य जहां पुलिस के समर्थन में थे, तो दूसरे गुट के लोगों ने उनका विरोध किया। बैठक में ये दो गुट आपस में भिड़ भी गए। एक गुट धरने को खत्म करना चाहता है, जबकि दूसरे पक्ष का कहना है कि जनता कर्फ्यू में भी धरना जारी रहना चाहिए। जिसके बाद पुलिस ने दोनों गुटों के बीच सुलह करते हुए सिर्फ पांच लोगों को धरने पर बैठने की मंजूरी दी और ये पांच ही लोग यहां धरने पर आज बैठे। इधर जनता कर्फ्यू के बीच Shaheen Bagh इलाके से खबर सामने आई कि Shaheen Bagh में प्रदर्शन स्थल के पास पेट्रोल बम से हमला किया गया। बताया जा रहा है कि Shaheen Bagh में सुबह आठ बजे दो बाइक सवार चेहरा ढककर आए, चाय की दुकान पर दो पेट्रोल बम मारकर फरार हो गए। पुलिस सी सी टी वी की मदद से आरोपियों की तलाश कर रही है। घटना के वक्त Shaheen Bagh में कम संख्या में प्रदर्शनकारी बैठे हुए थे। बम की घटना कालिंदी कुंज के रास्ते पर हुई। हमलावर ओखला के रास्ते यहां पर आए थे। इधर अब Shaheen Bagh पर कल सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होगी। प्रदर्शनकारियों को हटाने की मांग को लेकर दाखिल याचिका पर सुप्रीम कोर्ट कल यानी कि सोमवार को सुनवाई करेगा। वकील अमित साहनी और बीजेपी नेता नंदकिशोर गर्ग ने याचिका दाखिल की है। याचिका में कहा गया है कि जब सुप्रीम कोर्ट से लेकर सभी अदालतों में कोरोना के प्रभाव से बचने के लिए प्रयास किए जा रहे हैं, स्कूल, कॉलेज, मॉल और सिनेमाघर सब बंद है, ऐसे में धरना प्रदर्शन की कैसे इजाजत दी जा सकती है। सुप्रीम कोर्ट से मांग की गई है कि जनहित को ध्यान में रखते हुए तत्काल प्रभाव से प्रदर्शन खत्म करने के आदेश दिए जाए। तो ये है पूरा Shaheen Bagh का अपडेट। Shaheen Bagh में आज भी धरना चालू है, कल इसका फैसला होगा कि क्या ये चलता रहेगा या नहीं। सुप्रीम कोर्ट देखना होगा कि हमेशा की तरह इस पर हिला हवाली करता है या कल कुछ कड़ा फैसला सुनाता है। तो आपको यह खबर कैसे लगी आप कमेंट बॉक्स में हमें बता सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और ऐसी खबरों के लिए आप देखते रहिए VK news. शुक्रिया।